कि सबसे उची चोटी का नाम Mount Everest है दरसल ये उन बेसिक सवालों में से एक है जो हमें बच्पन से ही रटाए जाते हैं आप मेंसे बहुत से लोग ये भी जानते होंगे कि Mount Everest का नाम एक अंग्रेज अधिकारी Sir George Everest के नाम पर रखा गया था लेकिन जो आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे वो यह है कि जिन सर जोर्ज एवरेस्ट के नाम पर माउंट एवरेस्ट का नाम रखा गया उन्होंने न तो कभी माउंट एवरेस्ट की उंचाई मापी और नहीं वे कभी अपने जीवन में माउंट एवरेस्ट के आसपास भी फटके जी हाँ, बल्कि आपको और भी सुख़त आश्र होगा जब आप ये जानेगे कि एवरेस्ट की उंचाई नापने वाला शक्स कोई ब्रिटिस नहीं बल्कि एक भारतिय गड़ितग था और इस भारतिय का नाम था राधानात सिकदर क्या आपने ये नाम पहले कभी सुना है? शायद नहीं, हम मैंसे बहुतों नहीं सुना होगा क्योंकि हम जो इतिहास पढ़ते हैं वो ज्यादतर वही है जो अंग्रेज या विदेशी इतिहासकार हमारे लिए छोड़ गए है राधानात सिकदर भारत की उन अनेकों अल्पग्यात महान विभूतियों मैंसे एक है जिनहें इतिहास में वय स्थान नहीं मिला, जो मिलना चाहिए था जहां तक जॉर्ज एवरेस्ट के माउंट एवरेस्ट से सम्बंद का प्रशन है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि उनके जीवन की समसे बड़ी उपलबती यही थी कि उन्होंने राधानाज सिकदर को खोज निकाला था दरसल 19-20 सदी की शुरुवात में अंग्रेजों ने भारत का मानचित्र तयार करने के उद्देश से पूरे देश का एक त्रिकोन मिती सर्वेक्षण का प्रोजेक्ट आरम किया था इसी प्रोजेक्ट के तहट सन 1830 में सर जॉर्ज एवरेस्ट नाम का एक अंग्रेज अधिकारी सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया बनकर भारत आया भारत आने के बाद जॉर्ज एवरेस्ट ने एक ऐसे व्यक्ति की खोज शुरू की जो स्फेरिकल ट्रेग्नोमेटरी में विशे सग्य हो तब उनके एक सिच्चक मित्र ने उन्हें कोल काता के एक योवा च्छात्र राधानाथ सिकदर का नाम सुझाया जिसने अपनी गड़ती प्रतिवासे अपने शिक्षकों को कायल कर रखा था फिर क्या था सर जोर्ज एवरिस्ट ने राधानाथ सिकदर को अपने विभाग में कंप्यूटर के पदपर नौकरी पर रख लिया उस समय आज की तरह कंप्यूटिंग का काम कंप्यूटर मशीनों से नहीं बलकि इनसान कंप्यूटरों से कराय जाता था जो काग्यों पर प्राप्त डेटा को कंप्यूट करते थे राधानाथ सिकदर बेहत मेहनती और प्रतिवाशाली इनसान थे जिसके कारण सर्थ जॉर्ज एवरिस्ट उनसे काफी प्रभावित रहते थे फिर आया साल 1843 जब जॉर्ज एवरिस्ट रेटायर हो गए और उनके स्थान पर नए सर्वेयर जन्रल बने कर्नल एंड्रियू स्कॉर्ट वॉउव अब जान रहे अब तक माउंट एवरिस्ट जिसे उस समय पीक एक्सवी के नाम से जाना जाता था की उचाई नापने का काम शुरू नहीं हुआ था ये तो कर्नल एंड्रू स्कॉर्ट वॉ थे जिन्होंने राधानाथ को पीक एक्सवी की उचाई मापने का काम सौपा राधानाथ अपने काम में जी जान से लग गए और सालों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर 1852 में पीक एक्सवी की उचाई बताने में सफल हुए उन्होंने बताया कि इसकी उचाई 29,002 फीट है जो दुनिया में ग्याद सभी परवत चोटियों से ज्यादा है लेकिन इसके बाद भी इसकी ततकाल गोशना नहीं की गई क्योंकि राधानाथ अपनी हर गड़ना से हर तरह से संतुष्ट होना चाहते थे सभी आंकडे एक बार फिर से जाचे गए और आखिरकार 1856 में जब बे पूरी तरह संतुष्ट हो गए तब इस बात की आधिकारी गोशना की गई कि पीक एक्सवी ही दुनिया की सबसे उची चोटी है इससे पहले कंचन जंगा को दुनिया का सबसे उचा परवत सिकर माना जाता था खैर अब बारी आई पीक एक्सवी का नाम रखने भी अगर भारत उस समय आजाध होता तो बहुत संबब था कि उसका नाम माउंट सिकदर या माउंट राधानात रखा गया होता लेकिन उस समय तो हुकूमत अंग्रेजों की थी तो कर्नल एंड्रिव स्कॉट वा ने उस चोटी के लिए नाम चुना माउंट एवरेस्ट यह नाम उनी सर जोर्ज एवरेस्ट के नाम पर था जो कर्नल एंड्रिव स्कॉट वा के पूर्व भारत के सर्वेर जन्रल हुआ करते थे तो इस तरह एक प्रतिवाशाली और परिश्रमी भारती गड़ तक जिसकी शोहरत पूरी दुनिया में होनी चाहिए थी जो अपने काम के प्रती इतना समर्फित था कि उसने आजीवन विवार नहीं किया उसके योगदान को बड़ी आसानी से भुला दिया गया लेकिन उस समय तो जो हुआ सो हुआ शासन अंग्रेजों का था और हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते थे पर दुख की बात तो ये है कि आज इतने सालों के बाद भी जब भारत आजाद हो चुका है हम में से ज़्यादा तर भारती अपने ही देश के इस महान गड़तगे का नाम तक नहीं जानते है क्या आपको नहीं लगता कि हमें अपने बच्चों को इतिहास के इन भूले बिसरे नायकों के बारे में बताना चाहिए